हेलो दोस्तों, Investing with Prem चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में आपके साथ दो कंपनियों को डिस्कस करने वाला हूं। ये दोनों ही कंपनियां बहुत ही अच्छी कंपनियां हैं, आप अपने फील्ड में जो है बहुत ही अच्छा काम कर रही है और आने वाले टाइम में ये जो है मल्टीबैगर रिटर्न देने के लिए तैयार हैं। ये दोनों ही कंपनियाँ, जिनमें से आप एक कंपनी का आप यहाँ पे प्राइस भी देख सकते हैं जो कि मात्र सात रुपये पे इस टाइम पे है, ठीक है, यानी सात रुपये पे इस टाइम ट्रेड कर रही है ये कंपनी। तो इन दोनों के बारे में मैं आपको साथ जो है पूरा डिस्कस करूंगा, पूरे डिटेल शेयर करूंगा। लेकिन अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे हिट करें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की जो हमारी पहली कंपनी है, यह कंपनी जो है अभी के टाइम जो है सात रुपये पर ट्रेड कर रही है और ये पेनी कंपनी है। और इसने जो है एक दिन के चार्ट में आप देख सकते हैं कितने दो परसेंट के जो है इसने पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए हैं। और वहीं इसका जो है एक महीने के चार्ट में आप देख सकते हैं इसने कितने फोर्टी टू परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए हैं एक ही महीने के अंदर, ठीक है ना। एक साल में इसने कितने छः परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए हुए हैं, क्योंकि इसमें जो है काफ़ी ज़्यादा करेक्शन रही है, उठा पटक रही है इसमें, ठीक है। और इसके जो है पाँच साल का चार्ट भी आप देख सकते हैं जिसमें इसने जो है सिक्सटी फोर के जो है पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए हैं। और इसमें आप एक चीज़ ये देख सकते हैं, ये जो है कोविड के टाइम पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए कोविड के टाइम पे कितना एक रुपये पे ट्रेड कर रहा था दो हज़ार बीस दो जून को, ठीक है। और उसके बाद ये कहाँ बारह रुपये तक गया, यानी कि अगर इस टाइम पे किसी ने भी, यानी कोविड के टाइम पे किसी ने इसमें एक लाख लाया होता तो यहाँ पहुँचते पहुँचते, ठीक है, ये किस कितना इसका बारह लाख बन चुके होते, यानी इतने अच्छे रिटर्न दिए थे। और यहाँ के बाद उसके बाद इसके उसमें जो है काफ़ी अच्छा करेक्शन आया, जिससे ये कितना चार रुपये तक नीचे गिर गया था और चार रुपये सब वापस जाके उठना शुरू हुआ है, जो कि अब सात रुपये तक वापस पहुँच चुका है। तो यानी ये जो है बहुत ही अच्छा रिटर्न बना के दे रहा है। और टाइम का भी अब इसमें दे सकते हैं बीस परसेंट, क्योंकि ये जब उठा उसके बाद अच्छी करेक्शन हुई। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो चीज़ यहाँ पे थी वही चीज़ यहाँ पे बन रही है। यहाँ से जो ये उठ के इतना ऊँचा गया वही चीज़ यहाँ से दोबारा रिपीट होगी, यानी कि ये दोबारा एक अच्छा हाई बनाएगा और पहले वाले से ज़्यादा ऊंचा बनाएगा, ठीक है ना। तो यही टाइम होता है कि आप किसी भी जो स्टॉक है उसमें जो है इस टाइम पे जो है इन्वेस्ट करें, ना कि इस टाइम पे, ठीक है ना। यहाँ से आप करेंगे तो जो इसका प्राइस का जो चार्ट है वो ऊपर के लिए ही जाएगा, ठीक है। यहाँ से आपके जो है प्रॉफिटेबल बनने के चांसेस जो है वो ज़्यादा है, लॉस होने के चांसेस जो होते हैं वो बहुत ही कम होते हैं। और इसके काम के बारे में भी जान लेते हैं। ये जो कंपनी है वो क्या करती है, ये कंपनी जो है ये कैटल के लिए फूड प्रोडक्ट बनाते हैं, जिसमें कि जो क्या है ये कैटल फीड और जो है फीड सप्लीमेंट वगैरह जो है वो मैन्युफैक्चर करते हैं। और यह कंपनी जो है animal health care solution company है, जो कि हेल्प करती है डेयरी फार्मर्स की जो प्रोडक्टिविटी है उसको इम्प्रूव करने में हेल्प करती है, ठीक है। और यह कंपनी जो है कंपाउंड एनिमल फीड की जो वैरायटीज़ होती है कितने तरीके के ये मैन्युफैक्चर करती है, जिसमें कि ये आ जाते हैं जैसे कैटल फीड हो गया, कैटल फीड चिप्स हो गया, कैमल फीड हो गया, कॉटन ऑयल केक हो गया, मस्टर्ड ऑयल केक हो गया, and a wide range of feed supplement.
ये सब जो है मैन्युफैक्चर करती है। और ये जो कंपनी है, यह कंपनी जो है लीडिंग सप्लायर है इन कंपनियों के लिए जिनका कि ये नाम है, जो कि आप देख सकते हैं, इफ्को किसान हो गया, मदर डेयरी हो गया, पारस डेयरी हो गया, सहज डेयरी हो गया, इन सब के लिए ये लीडिंग सप्लायर का काम करती है ये कंपनी। और इस कंपनी के जो प्रोडक्ट हैं और जो ब्रांड है, यानी किस ब्रांड के अंतर्गत वो बेचे जाते हैं, वो भी आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। जैसे कि क्या क्या भी, क्या क्या इनके जो प्रोडक्ट हैं, जैसे काल्फ स्टार्टर हो गया, हाइफर हो गया, डेयरी काल्फ ग्रोअर हो गया, लो यील्ड कैटल हो गया, बेसिक मिल्किंग कैटल हो गया and high yield cattle under brand name जो कि आ जाते हैं, जैसे हो गया डायमंड वंडर हो गया, विनर हो गया, ठीक है, इको हो गया, मिल्क बूस्टर हो गया, हाइफर ग्रोअर हो गया, ठीक है, नेचुरल काल्फ स्टार्टर हो गया, बफ पाउडर हो गया, ये सारे जो है इनके ब्रांड के ब्रांड हैं। और फीड सप्लीमेंट में भी आप देख सकते हैं, जिसमें लिक्विड कैल्शियम हो गया, लिवर टॉनिक हो गया, मिनरल मिक्सचर हो गया, अल्ट्रा टॉनिक हो गया, डाइजेस्टिव पाउडर हो गया, ये सब जो है। और इसमें मल्टी विटामिन्स भी आ जाता है। ये किस ब्रांड के, किस ब्रांड नाम से बेचे जाते हैं, जिसमें आ गया जैसे कैल्टस हो गया, फॉर यू आ गया, लिफ्टस हो गया, रूमिटस हो गया, ऑटोविटा हो गया, मोस्टिमिन हो गया और एक्टिनॉक्स हो गया, ठीक है, ये सारे जो है ब्रांड हैं इनके फीड सप्लीमेंट के। और इस कंपनी की जो मैन्युफैक्चरिंग जो कैपेसिटी है वो भी आप देख सकते हैं, जिसमें इसकी जो दो प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ हैं जो कि कहाँ खन्ना में है, जिसकी जो इंस्टॉल्ड टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, जिसमें कि हमारे cattle feed plus feed supplement की दोनों की जोड़ के जो है वो कितनी है, वो 1.6 लाख मीट्रिक टन पर एनम की है। जबकि इसकी एक यूनिट जो है वो सहारनपुर में भी है, जो जो कि फीड सप्लीमेंट, जिसकी कि फीड सप्लीमेंट कैपेसिटी जो है वो कितनी है, 30 लाख लीटर पर एनम की है। और इस कंपनी की जो है ग्रोथ भी आप चेक कर सकते हैं। इस कंपनी को डिस्कस करने का यही रीज़न था, जिसमें आप इसकी compounder sales and profit growth देख सकते हैं। पाँच साल की बारह परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है, तीन साल की तेईस परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है सेल्स ग्रोथ, और टीटीएम की अभी की देख सकते हैं फोर्टी एट परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है, जो कि बहुत ही अच्छी है। वहीं इसकी प्रॉफिट ग्रोथ भी देख सकते हैं, जो कि पाँच साल की ट्वेंटी फोर परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है, तीन साल की फोर्टी फाइव परसेंट के हिसाब से, और टीटीएम की जो है सिक्सटी नाइन परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है, यानी कि बहुत ही अच्छे नंबर्स हैं। और इस कंपनी के जो फंडामेंटल भी देख सकते हैं, ये कंपनी जो एक बहुत छोटी कंपनी है, माइक्रो कैप की कंपनी है, जिसका मार्केट कैप मात्र साठ करोड़ का है, जिसका पीई रेशियो कितना 40.59 है, जबकि इंडस्ट्री भी 43.92 है। अपने इंडस्ट्री पी अभी सस्ते वैल्यूएशन पे है, पीबी रेशियो 1.48 है, और डेप्ट इक्विटी आप देख सकते हैं एक के नीचे होना चाहिए, जो कि यहाँ पे है, जो कि 0.19 है या 0.19 है, जो कि बहुत ही ठीक है। डेप्ट को लेकर कंपनी में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। आर ओ ई इसका 3.57 है, अर्निंग पर शेयर इसका 0.17 है, डिविडेंड यील्ड अभी कुछ नहीं है, कंपनी बहुत छोटी है, बुक वैल्यू इसकी 4.65 है और फेस वैल्यू इसकी दो है, यानी आने वाले टाइम में ये एक बार और स्प्लिट दे सकती है। वहीं इसके जो है प्रॉफिट्स पे आप नोट कर सकते हैं, जहां इसका जो है 2020 में कितना 35 लाख का प्रॉफिट होता था, वहीं 2023 में बढ़ के कितना एक करोड़ का इसको प्रॉफिट्स होने लगा है। और रेवेन्यू भी इसका देख सकते हैं, 2020 में जहाँ इसका रेवेन्यू जो है 40 करोड़ का था, वहीं 2023 में बढ़ के कितना 75 करोड़ का हो गया है। और इस कंपनी की जो है वो बैलेंस शीट भी आप देख सकते हैं। इस कंपनी के पास 2020 में जो रिजर्व्स हैं वो कितने 7.49 करोड़ के इसके पास रिजर्व थे, जो कि सितंबर 2023 में बढ़ के कितने Twenty three point twenty crore के रिजर्व्स इसके पास हो चुके हैं। अब बोरिंग इसके पास कितनी है? मात्र सेवन पॉइंट एट्टी नाइन करोड़ की, जो कि इसके रिजर्व से काफ़ी कम है, ठीक है ना। यानी कि जो बोरिंग है उसको लेकर के इस कंपनी में कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और इस कंपनी के जो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप नोट कर सकते हैं, इसमें जो है प्रमोटर का स्टेक है वो काफ़ी कम है। ये थोड़ा एक रिस्की पॉइंट है इसके में, क्योंकि इसमें प्रमोटर ने अपना स्टेक जो है थोड़ा कम किया हुआ है, जो कि 27.46% है इस टाइम प्रमोटर जो है, ठीक है। और इसमें जो रिटेलर हैं वो कितने 72.54% जो है वो बने हुए हैं। इसमें एफ I D S का कोई भी स्टेक नहीं है क्योंकि कंपनी बहुत छोटी है। तो यहाँ जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं इसका नाम आप देख सकते हैं, ये कंपनी है ajooni biotech, ठीक है, जो कि बहुत ही अच्छी कंपनी है, एक पेनी कंपनी है और इसका जो प्राइस भी काफ़ी कम है इस टाइम पे। इसमें इसको भी जो है आप इन्वेस्टमेंट के लिए अपने जो है वॉच लिस्ट में आप ऐड करके रख सकते हैं। इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ही अच्छी कंपनी है ये। आज की जो दूसरी कंपनी है ये इस टाइम जो है अभी सिक्सटी फाइव रुपीज़ पे जो है ट्रेड कर रही है और इसका एक दिन का ग्राफ आप देख सकते हैं। एक दिन के ग्राफ में इसने कितने लगभग जो है एक परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए, वहीं एक महीने में इसने कितना उन्नीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए हैं और एक साल में इसने थर्टी थ्री परसेंट के जो है पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए हैं और पाँच साल के इसके रिटर्न आप देख सकते हैं दो सौ बावन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, ठीक है। यानी कि अगर किसी ने जो है पाँच साल पहले एक लाख लगाया होता तो उसका ये एक लाख जो है साढ़े तीन लाख में कन्वर्ट हो चुका होता, ठीक है। यानी इसने अच्छे रिटर्न बना के दिए, मल्टीबैगर रिटर्न बना के दिए और ऑल टाइम में आप देख सकते हैं कितने चौदह सौ इक्कीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए। और इसका ग्राफ भी देख लिए, कंटिन्यूसली देखिए ये ऊपर के लिए ही जाता जा रहा है, ठीक है। और जिस किसी स्टॉक का ग्राफ इस तरीके से ऊपर जाता है यानी कि वो लॉन्ग टर्म में जो है बहुत ही अच्छी वेल्थ जो है बना के दे सकता है। और ये जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं ये कंपनी जो है केमिकल सेक्टर से आती है, जिसमें कि क्या है कि जो प्रोडक्ट में जो है वो कमोडिटी केमिकल्स आ जाते हैं, स्पेशलिटी केमिकल्स ये मैन्युफैक्चर करती है और इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स जो है ये कंपनी जो है वो मैन्युफैक्चर करती है। और इस कंपनी का जो बिजनेस है वो जो है डाइवर्सिफाइड टाइप का, जिसमें कि इनके जो है बारह प्रोडक्ट जो है ये मैन्युफैक्चर करती हैं और इनका ये बिजनेस जो है कम से कम जो है बारह कंट्रीज़ में फैला हुआ है और इनके जो है हंड्रेड से जो है ज़्यादा जो है इनके कस्टमर्स हैं। और इस कंपनी का जो बिजनेस है वो डाइवर्सिफाइड टाइप का है, जिसमें कि आप देख सकते हैं इसके जो स्पेशलिटी केमिकल्स हैं उसमें ये ये देखिए आप क्या क्या मैन्युफैक्चर करती है, जिसमें आ जाता है ये ये सी पी वी सी आ जाता है, सिंथेटिक आयरन ऑक्साइड पिगमेंट आ गया और सिंथेटिक रूटेल आ गया। और इंटरमीडिएट केमिकल्स में आप देख सकते हैं इसमें कौन कौन से जो ये मैन्युफैक्चर करती है, जिसमें सोडियम बाइकार्बोनेट आ गया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड आ गया, लिक्विड क्लोरीन आ गया, ट्राइक्लोरोएथिलीन आ गया, यूटॉक्स आ गया, फेरिक क्लोराइड हो गया, सोडियम हाइपोक्लोराइड हो गया और अमोनियम बाइकार्बोनेट हो गया। ये सारे जो है इंटरमीडिएट केमिकल्स में ये मैन्युफैक्चर करती है। और उसी के साथ साथ आप इसमें देख सकते हैं कमोडिटी केमिकल्स में भी आप नोट कर सकते हैं, जिसमें कि क्या सोडा ऐश हो गया, कास्टिक सोडा हो गया और पीवीसी।
ये जो है ये मैन्युफैक्चर करती है। और इस कंपनी की जो है ग्रोथ भी आप देख सकते हैं, इसकी कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ आप देख सकते हैं दस साल की सात परसेंट से बढ़ी है, पाँच साल की सत्रह परसेंट से, तीन साल की सत्ताईस परसेंट से, और टीटीएम की जो है वो माइनस में जा रही है इस टाइम ट्वेंटी नाइन परसेंट से, ठीक है। वो अभी की है थोड़ी, लेकिन आने वाले टाइम में ये जो है पॉजिटिव में आती हुई दिखेगी आपको बहुत जल्द। वहीं इसकी कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी आप देख सकते हैं दस साल की चार परसेंट से बढ़ रही है, पाँच साल की फिफ्टी एट परसेंट से और तीन साल की एक सौ एक परसेंट से बढ़ रही है, जो कि बहुत ही शानदार थी, ठीक है। और टीटीएम की जो माइनस के थर्टी सेवन परसेंट से बढ़ रही है, ये थोड़ी इस बार कम रही है, आने वाले टाइम में ये जो है पॉजिटिव में होती हुई आपको बहुत जल्द दिखेगी। और इस कंपनी की जो है फंडामेंटल भी आप देख सकते हैं, इसका जो मार्केट कैप है वो 1918 करोड़ का मार्केट कैप है और इसका पीई रेशियो कितना है उन्नीस पॉइंट तिरानवे, जबकि इंडस्ट्री पी उन्नीस पॉइंट तैंतालीस है, यानी अपने इंडस्ट्री पी के जो है बिल्कुल आसपास है, ठीक है। पीपी रेशियो 1.85 है, डेप्ट टू इक्विटी आप नोट कर 0.47, यानी डेप्ट को लेकर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि एक के नीचे है, ठीक है। आर ओ इसका nine point twenty seven percent है, earning per share three point twenty six है और डिविडेंड यील्ड इसकी आप 0.46% देख सकते हैं, ठीक है ना। यानी कंपनी डिविडेंड भी दे रही है, कंपनी यानी कि प्रॉफिटेबल है। बुक वैल्यू इसकी 35.16 है और फेस वैल्यू इसकी दो है, यानी ये जो है ऑलरेडी स्प्लिट कर चुकी है और एक बार जो है और ये स्प्लिट दे सकती है। इसके जो है प्रॉफिट्स भी आप नोट कर सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा शानदार है। जहाँ कोविड के टाइम 2020 में इसको जो है 27 करोड़ का जो है लॉस हुआ करता था, वहीं 2023 में बढ़ के कितना एक सौ बयानवे करोड़ का इसको जो है प्रॉफिट हुआ है। और इसका रेवेन्यू पे भी देख सकते हैं, इसमें भी इसने अच्छा जंप किया हुआ है, जहाँ इसका रेवेन्यू जो है 2020 में बारह सौ छियासी करोड़ का था, वहीं 2023 में बढ़ के कितना दो हज़ार छः सौ उनचास करोड़ का इसका रेवेन्यू हो गया है। और इस कंपनी की बैलेंस शीट भी आप देख सकते हैं, जिसमें 2020 में जो है इसके पास जो रिजर्व्स थे वो कितने थे वो आप नोट कर सकते हैं। इसमें जो है 626 करोड़ के इसके पास रिजर्व हुआ करते थे 2020 में, वहीं 2023 में बढ़ के कितने नौ सौ उनासी करोड़ के इसके पास रिजर्व्स हो चुके हैं। और इसका जो डेप्ट है वो भी आप देख सकते हैं, जो कि कंटिन्यूसली कम करता हुआ आ रहा है। 2022 में मार्च 2022 में 556 करोड़ का था, फिर उसने और कम किया मार्च 2023 में कितना किया 508 करोड़ का इसके पास हुआ। और अभी सितंबर क्वार्टर में आप देख सकते हो 2023 में कितना 488 करोड़ का इसके पास बोरोइंग रह गई है, यानी ये जो है कंटिन्यूसली जो है अपना जो कर्जा जो है धीरे धीरे कम करती जा रही है। और इसमें जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न आप नोट कर सकते हैं। इसमें जो प्रमोटर का स्टेक है वो इसमें जो है सबसे ज़्यादा है और वो बढ़ाते भी जा रहे हैं अपना स्टेक, जो कि आप यहाँ पे नोट भी कर सकते हैं। जहाँ आप देख सकते हैं इसके दिसंबर क्वार्टर में या सितंबर 2022 से आप नोट कर सकते हैं, जहाँ ये प्रमोटर इसमें 44.85% थे, वहीं उसके अगले उसमें क्वार्टर दिसंबर 2022 में इसने कितने 45.10% के जो है वो हो गया है प्रमोटर का स्टेक, और यही स्टेक जो है अभी तक इसमें जो है बना हुआ है। वहीं एफ I ने भी जो अपना स्टेक जो है वो बढ़ाया है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, जो कि पहले 7.99% था, वहीं अभी के टाइम जो है 8.43% जो है इसमें एफ I का स्टेक है। और जो डी आईज है उन्होंने भी अपना स्टेक बढ़ाया है, जहां उनका स्टेक पहले जून 2023 में कितना 0.01% था, वहीं सितंबर 2023 में बढ़ के कितना 0.11% हो गया है। और बाकी का बचा स्टेक 46.35% जो है वो पब्लिक के पास है। तो यहाँ जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं इस कंपनी का नाम है DCW लिमिटेड, जो कि एक केमिकल की कंपनी है, जो कि इस टाइम पे जो है सिक्सटी फाइव रुपीज़ फोर्टी पैसे पे ट्रेड कर रही है।
और ये कंपनी भी जो है इन्वेस्टमेंट के लिए जो है बहुत ही अच्छी है, क्योंकि इसमें जो है एफ आईज़ और डी आईज़ ने भी जो अच्छा स्टेक बनाया हुआ है, प्लस प्रमोटर भी जो अपना स्टेक इसमें बढ़ाते जा रहे हैं, यानी आने वाले टाइम में इसमें जो है ग्रोथ के चांसेस जो है बहुत ही ज़्यादा हैं। ठीक है, तो मेरे द्वारा ये जो दो दोनों जो कंपनियां बताई गई हैं ये दोनों जो है सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ से बताई गई हैं। ठीक है, इसमें किसी भी तरीके का कोई बाई या सेल करने का रिकमेंडेशन नहीं है। और अगर कोई भी इसमें अपना जो है सेल या बाई कुछ करना चाहता है वो अपने खुद के जो है रिस्क पे करे और अपनी खुद की रिसर्च करने के बाद ही करे, या अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह लेने के बाद करे। मैं कोई सेबी द्वारा रजिस्टर्ड इन्वेस्टर एडवाइज़र नहीं हूँ। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको अच्छी लगी होगी तो इस चैनल को जो एक बार सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।